गाईज नमस्कार भारत वर्सेज स्री लंका भाईश अब इस मैच की फर्स्ट बैटिंग देखके बिल्कुल मजा आ गया कि क्या बात भारत ने जबरदस्ट बैटिंग करी और 350 प्लस स्कोर बना दिया लेकिन उसके बाद जैसे ही सेकंड इनिंग देखी मैं सही बता रहा हू मेरा तो फर्स्ट रियक्शन था मतलब स्टार्टिंग में तो पता ही नहीं लग रहा था कि क्रिकेट मैच है फुटबोल मैच है मतलब भारत की बल्ले बाजों ने जो 350 प्लस स्कोर बनाया जो बैटिंग परफोर्मेंस दिखाई उसको बिल्कुल फीका बना दिया भारत की मतलब स्रिलंका की बल्ले बाज आ रहे हैं और जा रहे हैं एक के बाद एक विकेट गिरता ही गया भारत का जो भी बोलर आ रहा है विकेट ले रहा है अगर मैं करेंट अभी हाल फिलाल का स्कोर बताऊं तो भाई सब 37 रनों पे 8 विकेट गिर चुके हैं और चेज करना है 358 यानि 358 run सिरी लंका की ऐसी हालत देखे आज भाई साब रावन भी बहुत दुखी होगा मतलब रावन भी उपर बैठ के सोच रहा होगा कि यार मैं तो सोने की नगरी में रहता था और बहुत महान था मतलब ये हमारे वनसच कैसा परफॉर्म कर रहे हैं अब बड़ी सीधी और सिंपल सी बात है जब सिर्लंका का ऐसा हाल हो तो मन करता है चलो ट्वीटर ओपन करके देखते हैं पॉब्लिक का क्या reaction है जैसा ही मैं ट्वीटर ओपन करता हूँ मैं देखता हूँ वहाँ पे इंडिया वर्सिस स्रिलंका तो ट्रेंड कर रहा है लेकिन उसके साथ में ये क्या सारा तेंदुलकर पहली बात तो किसी को भी सर्प्राइज होने की बिल्कुल भी जरुत नहीं है कि ऐसा कैसे हो रहा है अरे भाई सुमन गिल ने 100 नहीं बनाया ना तो सबसे ज़्यदा दुखी कौन होगा भारत की जंता किरिकेट का मैच देखरी ओडियन्स नहीं क्यूंकि according to cameraman कोई और ही दुखी है मतलब ऐसा पूरा ट्रेंड ओपन करके देख लिया हर जगे बस यही दिखाया जा रहा है सुमन गिल ने चोका मारा तो कैमरा जाके एक जगे टिक जाता है और ऐसा नहीं है कि यह पहली बार हो रहा है भारत की किरिकेट के इतियास में ऐसा ही होता है तुम्हें क्या लगता है किरिकेट मैच आज की डेट में काफी हद तक बदल चुका है अगर आप टीवी के उपर क्रिकेट मैच देख रहे हो इसका मतलब यह नहीं है कि आपको खिलाडी दिखेंगे और उनकी परफॉर्मेंस दिखेगी और उसके बाद में पबलिक का सेलेब्रेशन दिखेगा क्रिकेटर ने आपके फिवरिट क्रिकेटर ने चोका या छका मारा है कमसे कम उस बोल को तो दिखाओ कि वो किसके हाथ में गई है ओडियंस में पता नहीं किसी ने अच्छा खासा कैच ले लिया हो और दर्सकों में काफी सारे अजीबों गरीब लोग आते हैं उनके रियक् की बात नहीं होगी, भले ही भारत के सारे खिलाडियों ने अच्छा कासा परफोमेंस किया है, 350 प्लस स्कोर बना दिया, लेकिन किसी भी एक खिलाडी ने सतक नहीं बनाया, मतलब जो भी आए उन्होंने अच्छा खेला, नेकिन जो सबसे खतरनाक बात रही वो थी भारत के बोलर, मतलब यार स्कूर कार्ड तो देखो, भुम्रा, पांच अवर, एक अवर मैडिन, आठ रन दियें, एक विकेट, मुहम्मद सिराज, साथ अवर, उसमें से दो मैडिन, सोला रन दियें, और तीन विकेट ले लिए, और भाई साब मुहम्मद समी, अभी चार अवर कियें एक मैडिन है, सोला रन और चार विकेट ले लिए, मतलब भारत के जो तीन तेज गेंदबाज हैं, भुम्रा, सिराज और समी, पिछले तीन चार मैच अगर आप उठा के देखोगे, तो भाई साब बोलिंग से आग उगल रहे हैं, और भारत की इतनी डेंजरस बोलिंग दे पांडिया चोट की उज़े से बाहर बैठा है, इसलिए समी को मोका मिला, अगर भारत के अगली मैचों की बात करी जाए, तो अब तो दो ही मैच बचें, उसमें से साउथ अफरीका वाला जो मैच है, वो थोड़ा बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि साउथ हालफ लाल अच्छी फोम में है, खास तोर पे उनका ये खिलाडी, तो संडे का मैच टेफिनेटली देखने लायक होगा, तो भाई साब भारत की इतनी तगडी फोम देखे लग रहा है कि इस बार तो वल्ड कप बनता है, मतलब पूरे पूरे चांसेज हैं, अब वल्ड कप आएगा कि नहीं आएगा, ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा, और हाँ, अभी हालफ लाल एक और विकेट गिर गया है, समी ने ले लिये हैं, पांच विकेट, मतलब दूसरी बार पांच विकेट, so that's it, thank you and bye bye